आज हम बात कर रहे हैं 29 अप्रैल को आने वाले अंतरिक्ष से एक खतरे की, जिससे पूरी दुनिया सहमी हुई है। चारों तरफ चर्चा है कि 29 अप्रैल को क्या होगा। नासा ने पूरी पृथ्वी को डर के अंधकार में ढकेल दिया है। नासा के अनुसार एक asteroid यानी विशालकाय पत्थर लगभग 4 किलोमीटर व्यास का 29 अप्रैल को पृथ्वी से टकरा सकता है। उन्होंने ये नहीं कहा कि टकराएगा ही। नासा के अनुसार ये पृथ्वी के काफ़ी करीब से गुजरेगा। आपको ये जानकर आश्चर्य होगा कि ये वास्तव में पृथ्वी के लिए कोई खतरा नहीं है। इस बात की पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। वैसे तो हर साल धरती पर करीब 6100 मीटियोर्स गिरते हैं, या यूं कहें कि 17 मीटियोर्स हर दिन गिरते हैं, पर ये आम जनता की नज़र में आने से बच जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इनमें से कई मीटियोर्स अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुसते ही जल जाते हैं। कुछ एस्टेरॉइड्स इतने विशालकाय होते हैं कि ये जल नहीं पाते और धरती की ज़मीन तक पहुंच ही जाते हैं। उसमें से एक है chicxulub. करीबन 6.5 करोड़ साल पहले धरती से टकराया। यही वो asteroid है जिसने dinosaurs का नाम और निशान इस धरती पर से हटा दिया। वैज्ञानिकों के अनुसार इसका डायमीटर 11 से 18 किलोमीटर का था, यानी कि एक छोटे शहर के बराबर। और इसका वजन जानकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे, क्योंकि इसका वजन करीबन 1 करोड़ किलो टन का था। chelyabinsk. इस मीटियोराइट की हैरान कर देने वाली बात यह है कि इसके आने की चेतावनी वैज्ञानिकों द्वारा नहीं दी गई थी। हैरत अंगेज बात यह है कि उसके 16 घंटे बाद ही asteroid 2012 DA14 धरती के काफ़ी करीब से निकलने वाला था। हो सकता है कि ये मीटियोराइट उसी का महज एक छोटा टुकड़ा हो। आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। बैरेंजर, ये अब एक एरिजोनिया का टूरिस्ट हॉटस्पॉट बन चुका है। देख सकते हैं कि कैसे लोग यहाँ पर पैरामोटर से मज़े ले रहे हैं। दरअसल ये 50,000 साल पहले धरती से टकराया था। 160 फुट व्यास का ये उल्का एरिजोनिया के रेगिस्तान में जा गिरा। वैज्ञानिकों के माने तो इसकी रफ्तार 28 किलोमीटर पर सेकंड की थी। सीधे शब्दों में बताएं तो ये हिरोशिमा परमाणु बम से 150 गुना ज़्यादा शक्तिशाली था। Allan hills 84001। 13,000 साल पहले गिरे इस उल्कापिंड की कहानी कुछ और ही कहती है।
सबसे आश्चर्य करने वाली बात यह है कि इसका इम्पैक्ट बड़े आकार की वजह से नहीं हुआ था। इसका वजन महज 176 ग्राम था। 1996 में एंटार्क्टिका में जब इसकी खोज हुई, उसके तुरंत बाद ही उस समय के यूएस प्रेसिडेंट बिल क्लिंटन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस बिठाई और बताया कि अमेरिकी वैज्ञानिक ये मानते हैं कि इस उल्कापिंड के अंदर एलियन सूक्ष्मजीव हैं और ये सबूत है कि धरती के अलावा भी इस ब्रह्मांड में जीवन है। आपको बता दें, ये उल्कापिंड मार्स से निकलकर धरती पर आ गिरा था और इसके तुरंत बाद ही वैज्ञानिकों ने मार्स पर जाने की रुचि दिखाई थी। 1998 OR2 यही वो asteroid है जो 29 अप्रैल को धरती के पास से गुजरने वाला है। इसे 1998 में डिस्कवर किया गया था और 20 साल से नासा इस पर नज़र रखे हुए है। इस asteroid का डायमीटर करीब 4 किलोमीटर का है और इसकी स्पीड 31,000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है। लेकिन इसकी स्पीड और डायमीटर से घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये धरती के 6.3 मिलियन किलोमीटर्स दूर से क्रॉस हो जाएगा। आपको बताएं तो जितनी दूरी अर्थ और मून की है इस समय, उसकी 15 गुना ज़्यादा दूरी से क्रॉस हो जाएगा। इसलिए इसका इम्पैक्ट कुछ भी धरती पर नहीं पड़ने वाला है। 29 अप्रैल को आने वाले इस asteroid से आप बिल्कुल न डरें। आप आराम से घूमें फिरें, मज़े लें और अपने आप को कोरोना से बचाए रखें। Thank you very much for watching this. See you on our next video.